हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम Nifty 50 के उन पांच स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जो इस हफ्ते सबसे ज्यादा प्रॉफिट में गए हैं और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले समय में इन स्टॉक्स में कैसी रणनीति रखनी चाहिए। इसके साथ ही आपसे इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो इस हफ्ते का हमारा पहला stock Maruti Suzuki India limited है। ये स्टॉक शुक्रवार 22 मार्च 2024 को बारह हजार तीन सौ सैंतीस रुपए और सत्तर पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में सात दशमलव पाँच शून्य परसेंट यानी कि आठ सौ इकसठ रुपए और पाँच पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई बारह हजार चार सौ सत्ताईस रुपए और तीस पैसे है और बावन वीक लो आठ हजार एक सौ चालीस रुपए है। स्टॉक ने हाल के दिनों में ग्यारह हजार दो सौ सड़सठ रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence बारह हजार चार सौ सैंतालीस रुपए और पंद्रह पैसे, इसका दूसरा resistence बारह हजार सात सौ आठ रुपए और नब्बे पैसे और इसका तीसरा resistence तेरह हजार छब्बीस रुपए और पचास पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा ग्यारह हजार सात सौ छत्तीस रुपए और पच्चीस पैसे, इसका दूसरा support होगा ग्यारह हजार दो सौ उनासी रुपए और सत्तर पैसे और इसका तीसरा support होगा दस हजार छह सौ चौरासी रुपए और बीस पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा दूसरा स्टॉक Tata Steel लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 22 मार्च 2024 को एक सौ इक्यावन रुपए और 80 पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में सात दशमलव एक तीन परसेंट यानी कि दस रुपए और दस पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक सौ उनसठ रुपए और पंद्रह पैसे है और बावन वीक लो एक सौ एक रुपए और पैंसठ पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक सौ चवालीस रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence एक सौ पचपन रुपए और चालीस पैसे, इसका दूसरा resistence एक सौ उनसठ रुपए और पच्चीस पैसे और इसका तीसरा resistence एक सौ तिरसठ रुपए और बीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा एक सौ सैंतालीस रुपए और तीस पैसे, इसका दूसरा support होगा एक सौ चालीस रुपए और अस्सी पैसे और इसका तीसरा support होगा एक सौ छत्तीस रुपए और चालीस पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा तीसरा स्टॉक Bajaj Auto लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 22 मार्च 2024 को आठ हजार नौ सौ पैंतालीस रुपए और 25 पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में सात दशमलव एक दो परसेंट यानी कि पाँच सौ चौरानवे रुपए और पचपन पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई नौ हजार पचास रुपए है और बावन वीक लो तीन हजार सात सौ उनहत्तर रुपए और पचपन पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में आठ हजार एक सौ दस रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence नौ हजार इक्यावन रुपए और चालीस पैसे, इसका दूसरा resistence नौ हजार तीन सौ बीस रुपए और साठ पैसे और इसका तीसरा resistence नौ हजार एक सौ चौदह रुपए और पच्चीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा आठ हजार पाँच सौ चौदह रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा support होगा आठ हजार एक सौ इक्यासी रुपए और पचानवे पैसे और इसका तीसरा support होगा सात हजार आठ सौ सत्तानवे रुपए और पंद्रह पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा चौथा स्टॉक Apollo Hospitals लिमिटेड है।
ये स्टॉक शुक्रवार 22 मार्च 2024 को छह हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए और 90 पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में छह दशमलव पाँच छह परसेंट यानी कि तीन सौ बानवे रुपए और सत्तर पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई छह हजार आठ सौ चौहत्तर रुपए और पैंतालीस पैसे है और बावन वीक लो चार हजार एक सौ अड़सठ रुपए है। स्टॉक ने हाल के दिनों में पाँच हजार नौ सौ इकतालीस रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence छह हजार चार सौ छब्बीस रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा resistence छह हजार छह सौ अड़तालीस रुपए और पचासी पैसे और इसका तीसरा resistence छह हजार आठ सौ चौरासी रुपए और बीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा पाँच हजार नौ सौ बयालीस रुपए और सत्तर पैसे, इसका दूसरा support होगा पाँच हजार छह सौ अट्ठाईस रुपए और नब्बे पैसे और इसका तीसरा support होगा पाँच हजार दो सौ पचहत्तर रुपए और पचासी पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा पांचवां स्टॉक Eicher Motors लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 22 मार्च 2024 को तीन हजार नौ सौ अट्ठासी रुपए और चालीस पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में छह दशमलव चार आठ परसेंट यानी कि दो सौ बयालीस रुपए और पचहत्तर पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई चार हजार दो सौ रुपए है और बावन वीक लो दो हजार आठ सौ छत्तीस रुपए है। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन हजार छह सौ बहत्तर रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence चार हजार बीस रुपए और पाँच पैसे, इसका दूसरा resistence चार हजार एक सौ अड़तीस रुपए और तीस पैसे और इसका तीसरा resistence चार हजार दो सौ पाँच रुपए और नब्बे पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा तीन हजार आठ सौ नवासी रुपए और दस पैसे, इसका दूसरा support होगा तीन हजार सात सौ तिरासी रुपए और पैंतालीस पैसे और इसका तीसरा support होगा तीन हजार छह सौ तिहत्तर रुपए और पैंसठ पैसे।
अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।